तो आज के वीडियो में हम अध्याय एक का चौदहवां क्वेश्चन और पंद्रहवां क्वेश्चन दोनों कवर करेंगे। काफ़ी आसान है और इनको समझने के लिए ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, बहुत आसान भाषा है, तो हम दोनों को अच्छे से कवर कर लेंगे। तो चौदहवां क्वेश्चन है कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं, मतलब लोहे की वस्तुओं पे हम कलर क्यों करते हैं या फिर उस पे बार्निश क्यों करते हैं, दोनों चीज़ें शामिल होंगी यहाँ पे। तो देखो, लोहा जो होता है या लोहे से बनी हुई जितनी भी वस्तुएं हमारे आसपास हमें दिखती हैं उन पे जंग लग जाती है, जिस घटना को हम संक्षारण कहते हैं। जंग लगने की जो घटना है वही संक्षारण है। तो उन पे जंग लग जाती है, तो जंग से बचाने के लिए हम उन पे पेंट कर देते हैं, उन पे कोई कलर पोत देते हैं, जिससे वो नमी के संपर्क में नहीं आ पाता लोहा या लोहे से बनी वस्तु। ठीक है, तो जब नमी के संपर्क में नहीं आएगा तो उस पर जंग नहीं लगेगी। तो इसका सीधा सा जवाब है कि लोहे की वस्तुओं को संक्षारण से बचाने के लिए हम उनको पेंट करते हैं, मतलब संक्षारण से वो बच जाएं और नमी के संपर्क में ना आए, इसलिए हम उन पे पेंट कर देते हैं। तो काफी आसान है, याद हो जाएगा। अगला पंद्रहवां क्वेश्चन है कि तेल एवं वसायुक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित प्रभावित क्यों किया जाता है। मतलब जो तेल से बनी हुई चीजें हैं, जो फैट युक्त हैं, जिनमें फैट होता है, उनको नाइट्रोजन से प्रभावित यानी उनमें नाइट्रोजन प्रवाहित क्यों की जाती है। या नाइट्रोजन जैसे चिप्स का पैकेट है, सीधा सा समझिए तो चिप्स एक तेल से बना हुआ पदार्थ है जिसमें काफी फैट होता है, आलू से ही बनता है। तो जब इसका पैकेट हम बंद करते हैं तो आपने देखा होगा कि ये पैकेट फूला हुआ रहता है, जैसे ये लेस का मैंने यहाँ पे बनाया है चित्र। और जैसे ही आप इस चिप्स के पैकेट को खोलते हो तो ये बिल्कुल पिचक जाता है और इसमें थोड़े बहुत चिप्स निकलते हैं। और शुरुआत में ये बिल्कुल फूला हुआ था, तो ये जो फूला हुआ था इसमें गैस भरी थी। कौन सी गैस भरी थी? Nitrogen gas. क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन जो होता है वो खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखने में कारगर है। नाइट्रोजन गैस खाद्य पदार्थों को सुरक्षित रखती है। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन एक अक्रिय गैस होती है, ये किसी से क्रिया नहीं करती, तो ये खाद्य पदार्थ से भी क्रिया नहीं करेगी। और नाइट्रोजन का वातावरण चारों तरफ रहेगा तो दूसरी गैसें यहां पे नहीं आ सकती। तो यही चीज है कि अगर तेल और वसायुक्त पदार्थों को सबसे ज्यादा खतरा किससे होता है? ऑक्सीजन से। अगर तेल से बनी हुई चीजें, फैट युक्त चीजें ऑक्सीजन के संपर्क में अगर आ जाएंगी ना तो वो खराब हो जाएंगी। तो इसलिए इनको नाइट्रोजन के संपर्क में रखा जाता है ताकि ऑक्सीजन ना आ पाए। तो इसमें नाइट्रोजन गैस भर के इसको क्लोज कर दिया जाता है, तो ये अधिक समय तक सुरक्षित रहता है। तो यही आपको आंसर में लिखना है कि तेल और वसा युक्त खाद्य सामग्री जो होती है, यानी खाने वाली जितनी भी वस्तुएं होती हैं, वो वायु या ऑक्सीजन के संपर्क में अधिक समय तक रहने पर उपचयित हो जाती है। उपचयित मतलब ऑक्सीकृत हो जाती है।
और अपना स्वाद और गंध बदल देती है, जिसे विकृत गंधिता कहते हैं। तो स्वाद और गंध बदल के वो विकृत गंधित हो जाती हैं। इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं विकृत गंधिता क्या होती है। तो स्वाद भी बदल देती हैं अपनी और गंध भी बदल देती हैं, इसलिए इन्हें नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है, क्योंकि नाइट्रोजन बहुत ही कम सक्रिय गैस है। मतलब नाइट्रोजन किसी से क्रिया नहीं करती, बहुत कम सक्रिय है, बहुत कम एक्टिव है। सक्रिय मतलब एक्टिव हो जाना। तो नाइट्रोजन किसी से क्रिया नहीं करती, तो इस, इसलिए इसे चिप्स से कोई लेना देना नहीं होता, चिप्स से कोई इसकी क्रिया नहीं होती, तो इसलिए चिप्स को सुरक्षित रख पाती है। अगर चिप्स से क्रिया कर लगी तो कुछ और बन जाएगा ये चिप्स, इसलिए नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया क्यों किया जाता है? क्योंकि नाइट्रोजन एक अक्रिय गैस। अगर एक लाइन में लिखना हो तो नाइट्रोजन ज्यादा सक्रिय नहीं है, कम सक्रिय है, तो हम इसे अक्रिय भी कह सकते हैं। कम सक्रिय बोल दो चाहे अक्रिय बोल दो, एक ही बात है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह और ये चौदह दोनों यहाँ पे समाप्त होते हैं। अब इनको अच्छे से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, तो आप लिख सकते हो, खुद से नोट्स बना सकते हो। और आप चाहो तो मेरे ये प्रीमियम कंटेंट नोट्स जो आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहे हैं कंप्लीट साइंस के, ये भी आप ले सकते हो। इसके लिए मैंने अपना नंबर दे रखा है, तो वहां से आप ले सकते हो। और मैं आपको दिखा देता हूँ, कई बच्चों की हेल्प हो जाती है इससे। तो ये देखो, ये नंबर है, इस पे आप मात्र सौ रुपये में नोट्स ले सकते हो कंप्लीट साइंस के, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरीके से आप शॉर्ट रूप में, छोटे-छोटे रूप में पढ़ते जाइए। तो जितने ज़्यादा आप वीडियोस देखोगे आपका कॉन्फिडेंस लेवल उतना अप होगा कि मैंने इतने सारे वीडियोस देख लिए, और इससे आपका पढ़ाई में मन भी लगेगा। ज़्यादा लंबे वीडियोस खींचने से होता क्या है कि बच्चे बोर होते हैं और इससे उनको फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होता है, क्योंकि बीच का अगर कोई चीज़, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखना है तो पूरा वीडियो वो स्क्रॉल करते रहते हैं, टाइम बर्बाद करते हैं, ठीक है। तो ये एक प्लेलिस्ट के थ्रू आपको पढ़ना ही है, तो जितना टाइम मिलेगा आप उतना पढ़ के अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.